प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में सभी का स्वागत है। इससे पहली कक्षा में हम सब वर्णमाला सीख चुके हैं। आज की कक्षा में हम बारहखड़ी सीखेंगे। हिंदी में आ से आहा तक के अक्षरों को स्वर कहते हैं। इन स्वरों में एक एक अक्षर को एक एक मात्रा चिन्ह है। का से हा तक के अक्षरों को व्यंजन कहते हैं। क्ष से ज्ञ तक के अक्षरों को संयुक्ताक्षर कहते हैं। स्वरों की मात्राओं को व्यंजन और संयुक्ताक्षरों से जोड़ने से बारहखड़ी बन जाता है। पहले हम मात्रा चिन्ह सीखेंगे। आ को कोई मात्रा चिन्ह नहीं होता है। आ की मात्रा चिन्ह यह है। ई की मात्रा चिन्ह यह है। ई की मात्रा चिन्ह यह है। उ की मात्रा चिन्ह यह है। ऊ की मात्रा चिन्ह यह है। री की मात्रा चिन्ह यह है। ए की मात्रा चिन्ह यह है। आई की मात्रा चिन्ह यह है। ओ की मात्रा चिन्ह यह है। औ की मात्रा चिन्ह यह है। इसके बाद अम की मात्रा चिन्ह यह है। इसको अनुस्वार कहते हैं। आहा की मात्रा चिन्ह यह है। इसको विसर्ग कहते हैं।
अब हम इन मात्रा चिन्हों को का अक्षर के साथ जोड़ने से का बारहखड़ी बन जाता है। बच्चों, हम का बारहखड़ी सीखेंगे। का के साथ आ की मात्रा जोड़ने से का बन जाता है। क के साथ ई की मात्रा जोड़ने से की बन जाता है। क के साथ ई की मात्रा जोड़ने से की बन जाता है। क के साथ उ की मात्रा जोड़ने से कु बन जाता है। क के साथ ऊ की मात्रा जोड़ने से कू बन जाता है। क के साथ री की मात्रा जोड़ने से क्री बन जाता है। का के साथ ए की मात्रा जोड़ने से के बन जाता है। का के साथ आई की मात्रा जोड़ने से कई बन जाता है। का के साथ ओ की मात्रा जोड़ने से को बन जाता है। क के साथ औ की मात्रा जोड़ने से कौ बन जाता है। का के साथ अनुस्वार जोड़ने से कम बन जाता है। का के साथ विसर्ग जोड़ने से कहा बन जाता है। इसी प्रकार सभी अक्षरों के बारहखड़ी लिख सकते हैं। ञ और इन्हीं अक्षरों के बारहखड़ी नहीं होते हैं।